I am myself Vandana Grover and today I will teach you about parts of speech. आज मैं आपको parts of speech के बारे में short way बतलाऊंगे. Dear student, इसके बारे में बतलाने से पहले मैं आपको एक story सुनाऊंगी हिंदी में, ध्यान से सुनेंगे. एक बात की बात है, लंदन में एक बहुत famous family रहती थी और family का सर्नेम था Grammar. उसकी स्पलिंग क्या थी? G-R-A-M-A-R ग-R-A-M-A-R पीटा लास्ट में A-R था, ये धिरान रखेगा नाउ, उस पैंली में हस्बन वाईफ थे पहले हस्बन का नाम था नाउन और उसकी वाईफ जो थी, वो थी वर अब इनके तीन बच्चे थे, दो बेटे और एक बेटी, जो बेटे थे उनमें से एक का नाम था प्रणाउन वो क्या करता था, जब कभी उसके फादर घर पर नहीं होते थे, किसी काम से बाहर चाते थे, तो उनकी एपसेंस में, जो काम उसके फादर अपने डेली रोटीन में करते थे, उन काम को अपने फादर की एपसेंस में वो पूरा करता था कौन? प्रणाउन अब दूसरा बेटा था अर्जेक्टिव ये अपने सब के साथ लगकर अपने फादर मदर सभी के साथ मिल कि उनको अच्छा सा शोभाय मानना था इसके साथ मिलकर वो देखने में उनकी प्रस्टेरिटी अच्छी लगती थी अब ये दो भाईयों की एक बहन भी थी और उसका नाम था एड़वर्ब ठीक है ये बहन अपनी मा के पास रहना बहुत पसंद करते थी और उसके अनेक कामों में उसकी हेल्प करते थी अब क्या है कि इन्होंने दो सर्वेंट भी रखे हुए थे और उन सर्वेंट का नाम था इंडर्जंक्शन एंड कंजंक्शन ये दो सर्वेंट भी मुएली नाउन और इंडर्जंक्शन और कंजंक्शन क्या करते थे कि हमाज जो conjunction है यह वाला servant noun और pronoun को पास लाने में उन्हें मिलाने में बहुत help करता था और intersection क्या करता था जब कभी इन में से noun, pronoun में से और उनके बच्चों में से बाई बेन में से कोई बहुत दुखी या सुखी होता था और वो अपने मन की बात नहीं बता पता था तो इंटरजेक्शन तुरंद बताता था कि कैसा है बच्चा, खोश है आज पर या दुख ही है कौन करता था ये काम? इंटरजेक्शन अब हमारे पास एक और सर्वेंट भी है, दो तो ये थे एक और भी है, उसे सर्वेंट नहीं, उसे हम नेवर बोलते हैं कि इनका नेवर भी था, जो इनकी किसी भी चीज को एक्स्प्लेंड करने में बहुत हैल करता था और उस नेवर का नाम था प्रेपोजेशन जैसे ओन, इन, अंडर, अर्सेक्टर, अर्सेक्टर और आपको एक main math बताएं कि ये जो इतनी बड़ी family थी इन लोगों ने अपने एक ही email ID बनाई थी और वो email ID थी parts of speech Is it clear? एक पर बहुत जल्दी से हम फिर देखते हैं कि London में एक बहुत अच्छी से family थी और उस family का सरनीम था grammar जी आर ए डवल एम ए या इस family में जो male member था वो था noun और जो female थी वो थी वर्प मतलब noun और वर्प husband wife थे उसके बाद इनके तीन बच्चे थे प्रनाउम, adjective and adverb प्रनाउम और अर्जेक्टिव जो थे वह बेटे थे और adverb उनकी बेटी थी ठीक है? तो अब प्रनाउम क्या करता था? प्रनाउम को अपने फादर से बहुत प्यार था तो जब भी उसके फादर कहीं किसी काम से जाते थे तो उनकी एप्सेंस में प्रनाउम उनके सारे काम किया करता था और adjective भी noun के साथ लगकर और कभी अपने इसे प्रनाउम भाई के साथ लगकर इनकी शोह को बढ़ाता था अब आप ये मत सोचेगा की एडवर जो की बेटी है वो खाली रहती थे नहीं वो हर काम में अपनी मदर वर्ब की बहुत हेल्प करते थे अब आए हमारे पास इनके दो सर्वेंट थे में पहले वो था हमारा इंटरजक्शन और कंजंशन ये इनकी जगा जगा पर हेल्प करते थे जैसे कि जो हमारे इंटरजक्शन था वो यहमेशा ये बताता था कि फैमिली का कौन सा मेंबर जो है वो दुखी है, सुखी है मन में जो उनके एकसाइटमेंट है उन सब को वो तो शो नहीं कर पाते थे या इंटरजक्शन शो करता था अब पैपोटीशन ये क्या करता था यह किसी भी नाउन और प्रनाउन के साथ लिख कर लग कर लग कर लिख कर लिख कर तो एक तरह साब लिंकिंग पूर सकते है लिंकिंग बर होता है ये जैसे कि अप इन अन्डर इस तरह से इस तरह से हमारे parts of speech complete हुई आपको हमने बताया, इनका email ID भी थी ये, और उस email, वो email ID थी क्या, parts of speech, thank you, now in next video, we will meet again, फिर से मिलेंगे, आप मेरे चैनल को subscribe जुरू कीजेगा, और bell icon को press कीजेगा, और वो सके तो इसको share भी कीजेगा, thanks a lot.